हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. ये देखिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से ये देखिए सहायक नगर नियोजन परीक्षा 2023 का NOTIFICATION आ चुका है और इसका फॉर्म भरने की जो डेट है वो आज से ही शुरू हो गई है 14 अगस्त 2023 से, और अंतिम जो तिथि है वो 14 सितंबर 2023 है। फॉर्म सबमिट करने के साथ साथ बैंक शुल्क जमा करने की भी यही तिथि है 14 नौ 2023। और आपको मैं बता दूं कि इससे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपना एक पूरा जो एग्ज़ाम था उसका प्रोग्राम निकाला था, उसमें कहा था अगस्त के दूसरे सप्ताह में सब VACANCY आएंगी, जिसमें सबसे ऊपर इसी VACANCY का नाम है। अगर आपने वीडियो मेरी चैनल पर नहीं देखी है तो देखिए जाके, और उसमें सबसे पहले यही लिखा है कि 24 VACANCY इसकी आएंगी और इसी की देखिए सबसे पहला इन्होंने NOTIFICATION निकाला है। उसके बाद स्टाफ नर्स का है, आप देखना उसमें स्टाफ नर्स का नॉर्मल और आयुर्वेद दोनों वाली हैं, तो हो सकता है कि इसके बाद ये लोग एक दो दिन में स्टाफ नर्स का भी NOTIFICATION जो है वो जारी कर दें। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अभी UPPSC ने जितने भी कहा है अगस्त के दूसरे सप्ताह तक VACANCY निकालेंगे, तो दूसरे नहीं तो तीसरे सप्ताह तक ये सारी क्लियर हो जाएंगी, सबके NOTIFICATION आ जाएंगे। तो यहाँ मैंने आपको बता दिया, लेकिन यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप कोई भी फॉर्म भरेंगे तो OTR आपको सबसे पहले करना होगा। ये पहले भी मैं वीडियो में बता चुकी हूँ, शॉर्ट्स हैं चैनल पर, और वैसे भी OTR कितना इंपॉर्टेंट है। बिना OTR के आपका ऑनलाइन फॉर्म सबमिट नहीं होगा, नहीं होगा लिखा है इसमें। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने OTR नहीं लिया है तो फॉर्म भरने से बहत्तर घंटे पहले, बहत्तर घंटे पहले आपको OTR जो है जनरेट करना होगा, और वो भी इस वेबसाइट पर जो ये वेबसाइट दे रखी है। इसके बाद जब आपको OTR मिल जाएगा तब आप ये वाली जो U P P S C dot U P dot N I C dot in, in पर आवेदन अपना कर पाएंगे। तो बिना OTR के फ़िलहाल आप, आप कोई फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आप इस फॉर्म से या इस NOTIFICATION से समझ गए होंगे, ठीक है। इसके बाद ये सब इनका ये फॉर्म भरने का वो है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये जो पूरा NOTIFICATION आया है इसको पढ़ लीजिएगा कि किस तरह से आपको जो है अपना फॉर्म भरना है। अब OTR आवेदन से पूर्व OTR करना अनिवार्य है, तो OTR के लिए पूरा इन्होंने यहाँ पर कर रखा है कि आपने OTR अपना बना रखा है तो क्लिक करिए उस पर, नहीं कराया तो फिर OTR बनाइए। ये सब इस पर यहाँ पर पूछेंगे। चार चरणों में आपको ये पूरा फॉर्म भरना होगा अपना। और इसके बाद सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है शुल्क क्या है और शैक्षिक योग्यता, ये दोनों पहले बताती हूँ, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो शुल्क अनारक्षित, आर्थिक रूप से कमजोर और पिछड़ा वर्ग के लिए तो एक सौ पच्चीस रुपये है, अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए पैंसठ रुपये है टोटल, दिव्यांगजन के लिए पच्चीस रुपये है केवल, जो कि केवल ऑनलाइन प्रक्रिया वाला शुल्क होता है, और भूतपूर्व सैनिक के लिए पैंसठ रुपये है। और इसके साथ साथ स्वतंत्रता सेनानी और जो महिलाएं हैं और इसके साथ साथ कुशल खिलाड़ी हैं, ये अपनी मूल श्रेणी के अनुसार इन्हें देंगे। मान लो जैसे वो अगर स्वतंत्रता सेनानी अनारक्षित में आते हैं तो उनकी शुल्क उतना ही जाएगा जितना ये है, इस तरह से है, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे लिखा है। आपका जो ऑनलाइन पेमेंट भी ऑनलाइन होगा, इस तरह को याद रखिएगा। उसका प्रिंट आउट ये प्राप्त कर लें आप अपना ऑनलाइन का, और अपने पास जो पेमेंट किया है उसको सुरक्षित रखें। टोटल सीट मैंने आपको पहले ही बता दी चौबीस हैं, जिसमें ग्यारह अनारक्षित हैं, वो एससी की जो हैं वो हैं पाँच, ओबीसी की छः हैं और ईडब्ल्यूएस की दो हैं, भूतपूर्व सैनिक की एक है और फीमेल की चार हैं, ठीक है। और ये देखिए, ये पूरा समूह खा का अराजपत्रित आपकी जो है वो इसमें ये जॉब लगेगी और ग्रेड पे चौवन सौ है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि आपका जो चयन होगा वो किस आधार पे होगा, वो यहाँ पर ही लिखा है। देखिए, चयन आपका जब भी होगा तो चयन मुख्य परीक्षा की लिखित परीक्षा के प्राप्त अंकों की मेरिट के अनुसार होगा। तो इससे आपको क्या समझ में आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि इंटरव्यू के आधार पर इसमें कोई भी इश्यू नहीं है, यानी कि इंटरव्यू आपका इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो प्री और मेन की दो ही परीक्षा होंगी इसमें, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। और पूरा तो यहाँ पर मैंने आपको एक ये बता दिया, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वो बताती चल रही हूँ, जिससे कि वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, आप लोग खुद भी डाउनलोड करके इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। और शैक्षिक योग्यता यहाँ पर थोड़ी अलग टाइप की है, जिस पर आपको ध्यान देने की बात है। इसको ध्यान से देखिएगा कि इसमें शैक्षिक योग्यता में जो अनिवार्य अर्हता है, इसको याद रखिए, किसी मान्यता प्राप्त संस्था से नगर एवं ग्राम नियोजन में उपाधि आपने प्राप्त की हो या कोई स्नातकोत्तर का डिप्लोमा, यानी कि आपने ग्रेजुएशन नगर और ग्राम नियोजन से संबंधित किसी मान्यता प्राप्त संस्था से किया हो, है ना। या इसमें फिर आ गया कि निम्न अभी संस्थाओं की पूरी डिटेल है, उनमें से आपने एसोसिएट सदस्यता, ये पूरा ये पूरा लिखा है, Institute of Planners India, American Institute of Town Planners, Institute of Town Planners London और या Institute of Town Planners India या लंदन अमेरिका की सदस्यता के लिए समकक्ष अर्हता आपके पास रही हो। तो ये ये चीज़ें हैं, यानी कि अगर आपने केवल ग्रेजुएशन कर रखा है और नगर और ग्राम नियोजन से रिलेटेड आपके पास कोई डिप्लोमा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके साथ साथ इसके अलावा, अलावा है साथ नहीं, इसके अलावा ये जितने भी यहाँ पर विभाग दिए हैं, इन विभागों से आपने जो पाठ्यक्रम ये पूरा लिखा है, जैसे Institute of Town Planners India ITPI New Delhi से एसोसिएटशिप परीक्षा आपने उन्नीस सौ बावन में था, ये परीक्षा वाला पाठ्यक्रम आपने कर रखा हो। School of Planning and Agriculture New Delhi से master degree in urban regional planning, housing and community planning और ट्रैफिक एंड ट्रांसपोर्ट प्लानिंग में आपने ले रखी हो।
मास्टर ऑफ प्लानिंग हाउसिंग में ले रखी हो, master of planning transport planning में, इस तरह से आपने अगर यहाँ इन इन जगहों से, यहाँ पर पूरा आपको ऐसे थोड़ा सा शॉर्ट करके दिखा देती हूँ मैं, इन जगहों से आपने जितने भी ये दे रखे हैं, कितनी जगह हैं यहाँ पर आप देखिए, ये पूरी अट्ठाईस, यहाँ पर देखिए लास्ट का ये है अट्ठाईस ये इंस्टीट्यूट दे रखे हैं। अगर यहाँ से आपने डिग्री कर रखी है जो ये रिलेटेड डिग्री है तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। अधिमानी अर्हता जो है अन्य शर्तों के समान होने पर, जो ये शर्तें समान पर होने पर ऐसे जो है अधिमानी अर्हता जो दी जाएंगी, जैसे आपने मान लीजिए एनसीसी का दो वर्ष वाला जो लिखा है, मतलब प्रादेशिक सेना, एनसीसी नहीं, प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि में सेवा की हो और ये आया एनसीसी का भी प्रमाण पत्र आपके पास हो तो आपके लिए और ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी, ये है, ठीक है, अधिमानी अर्हता ये है। फिर सारी अर्हता आपकी जब आप अर्हता पूर्ण होना आवश्यक है, आपका जब फॉर्म सबमिट करेंगे, आवेदन सबमिट करने से पूर्व आपकी सारी अर्हताएँ जो है पूर्ण होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अभी परसुइंग हैं यानी कि उस कोर्स को कर रहे हैं, नहीं, आपके पास पूरी प्रॉपर डिग्री होनी चाहिए। आयु सीमा इसमें लिखी है एक जुलाई 2023 को 21 वर्ष की अवश्य हो जानी चाहिए और 40 वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए। और इसका मतलब क्या है कि आपका जन्म 2 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी से पहले या 1 जुलाई 2002 के बाद का नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसमें ये लिखा है, इससे पहले कि आप जन्मे ना हो उन्नीस सौ दो जुलाई उन्नीस सौ तिरासी से और एक जुलाई 2002 के बाद के ना जन्मे हो। दिव्यांगजनों के लिए सबसे ज़्यादा जो है पचपन वर्ष के अगर आप हैं तो भी आप जो इस फॉर्म को भर सकते हैं। दिव्यांग हैं अगर दो जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ से पूर्व का आपका जन्म नहीं होना चाहिए और आपकी आयु सीमा में छूट मिलेगी, लेकिन उत्तर प्रदेश के ही बच्चों को मिलेगी। इसमें पूरा मैं बता दूं कि अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति जितने भी हैं और इसके साथ साथ पिछड़ा वर्ग, खेलों में कुशल खिलाड़ी, इन सब के लिए और बेसिक शिक्षा परिषद में अगर शिक्षक हैं आप या शिक्षणेतर कर्मचारी हैं वहाँ पर, माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षक हैं आप या कर्मचारी हैं वहाँ पर, तो आपको पाँच वर्ष की आयु सीमा में छूट मिलेगी। यानी कि अगर आप चालीस वर्ष प्लस पाँच यानी कि फोर्टी फाइव ईयर्स के भी हो गए हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके साथ साथ समाज के दिव्यांगजनों के लिए पंद्रह वर्ष की छूट, इसीलिए पचपन कहा गया है, चालीस प्लस पंद्रह इजकल टू पंद्रह, पचपन वर्ष आपकी मान्य होगी, ठीक है। ये सब इसमें लिखा गया है। और इसके साथ साथ जो अधिकारी वगैरह हैं, अधिकतम आयु सेना में जो सेवा की गई है, मान लो आपने पंद्रह वर्ष सेना में सेवा की है और प्लस तीन वर्ष की और छूट मिलेगी, यानी कि आपको अठारह वर्ष की छूट मिलेगी। सेना वालों के लिए ऐसा होता है। जितना लिखा है अधिकतम आयु सी, सीमा में लिखा है, भूतपूर्व सैनिकों के लिए अधिकतम आयु सीमा में सेना में की गई सेवा अवधि और प्लस तीन वर्ष, ठीक है। इसको ध्यान से देख लीजिएगा कि कितना है, किस किस तरह का एवरेज है।
ये पूरा यहाँ पर ये लिखा हुआ है और इसको ढंग से देख लीजिएगा क्योंकि एक भी चीज़ इसमें छूटे ना, और जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको बताती चल रही हूँ मैं। और ये देखिए, ये लिखा है पूरा कैसे आपका पेपर का संबंध है। ये प्रारंभिक परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित किए जाएंगे। प्रारंभिक में जो पास हो जाएंगे, जिनके लिए आयोग निर्देशानुसार सफल अभ्यर्थियों के लिए आपको पुनः आवर्धन, मतलब मेंस के लिए ये, ये केवल आपकी प्री की परीक्षा के लिए फॉर्म है, मेंस के लिए आपको दोबारा फॉर्म भरना होगा। ये हर हर बार में होता है। और इसके लिए जो शुल्क होगा वो पूरा लिखा है कि इसमें क्या अनारक्षित और ई डब्ल्यू एस और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सौ एक दो सौ पच्चीस का फॉर्म होगा, और जो अनुसूचित जाति और जनजाति इन सब के लिए जो है वो एक सौ पाँच रुपये का फॉर्म होगा। इस तरह से इसमें दिया हुआ है। पहले प्री की परीक्षा दीजिए, उसके बाद मेंस के लिए तो फिर दोबारा से NOTIFICATION आता है। तो ये है, इसमें लिखा है देखिए, सहायक नगर नियोजन मुख्य परीक्षा 2023 के आवेदन पत्रों के लिए समस्त दावों की पुष्टि के लिए स्वप्रमाणित अंकपत्र प्रमाण पत्र संलग्न करना अनिवार्य है। यदि वे समस्त दावों की पुष्टि स्वप्रमाणित अंकपत्र प्रमाण पत्र अंतिम तिथि तक प्रेषित नहीं करेंगे तो उनकी अभ्यर्थन जो है निरस्त कर दिया जाएगा। इसमें इस तरह की बातें लिखी हुई हैं। अब मैं यहाँ पर ये बता देती हूँ कि पेपर कैसा आता है, क्या आएगा पेपर में, जिससे कि आपको जो है कोई वो ना हो। पहले तो आप परीक्षा का वो देख लीजिए। परीक्षा में क्या होगा, देखिए पूरा यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा के वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न आएंगे। आपको पता है गलत उत्तरों के लिए कितने प्रश्न आएंगे वो भी अभी बताऊंगी। परीक्षा का पैटर्न, नेगेटिव मार्किंग है, वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है, पूरा लिखा है गलत उत्तर होने पर। यदि कोई उम्मीदवार एक से अधिक उत्तर देता है तो उसका गलत ही माना जाएगा। ये सब लिखा है, ठीक है। तो इसमें ये सब लिखा हुआ है। उसके बाद आपकी मिनिमम दक्षता यहाँ पर लिखी है कि कितने नंबर आपको लाने ज़रूरी हैं। अब यहाँ पे लिखा है कि अनुसूचित जाति और जनजाति के न्यूनतम मिनिमम एफिशिएंसी मार्क्स 35% निर्धारित किए गए हैं, जो प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में 35% से कम प्राप्त अंक करते हैं वे आपको शामिल नहीं किया जाएगा। यानी कि मेंस में भी 35% कम से कम आपको लाने होंगे तभी आपको पास माना जाएगा। ऐसे प्री में भी आपको 35% लाने होंगे तो आपको पास माना जाएगा। फिर कट ऑफ में अगर आप आते हैं तो माने जाएंगे पास, ठीक है। इसके साथ साथ अन्य श्रेणियों के लिए 40% इन्होंने रखा है। 40% अगर आप लाते हैं तो आप जो हैं पास माने जाएंगे। इस चीज़ को यहाँ पर ये देख देखिएगा। तो यानी कि कम से कम आपको 40% मार्क्स लाने होंगे और मिनिमम मार्क्स अगर आप नहीं ला पाए तो आप जो हैं उससे मतलब बाहर कर दिए माने जाएंगे कि आप जो हैं इस परीक्षा से बाहर हैं। तो यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है। अभी मैं आपको यहाँ पर अब देखिए पूरा ये पूरा ये लिखा हुआ है। इसके बाद परीक्षा का पैटर्न, हाँ ये देखिए यहाँ पर आ गया परीक्षा का पैटर्न। ये तो सारे सर्टिफिकेट आपको कैसे बनवाने ये देख लीजिएगा। हाँ, और इसके बाद ये आ गया परीक्षा का पैटर्न। ये देखिए यहाँ से देखते हैं, ये देखिए ये है आपका परीक्षा का पैटर्न। इसमें सबसे पहले आपकी प्रारंभिक परीक्षा होगी। मैं इसी वीडियो में बता दे रही हूँ क्योंकि इसको अलग से बताऊँगी तो बच्चे देखना नहीं चाहते हैं वैसे।
प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न पत्र आपका एक होगा और एक और जो प्रश्न पत्र एक होगा, लेकिन प्रश्न जो होंगे वो डेढ़ सौ आएंगे, याद रखना, जिसमें सौ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से आएंगे, नगर एवं ग्राम नियोजन से, और पचास आपके जीएस के होंगे। इस चीज़ को याद रखना है। कुल अंक तीन सौ होंगे, यानी कि हर प्रश्न के लिए आपके लिए दो नंबर मिलेंगे। एक तीन क्वेश्चन गलत होने पर एक सही क्वेश्चन काट दिया जाएगा और आपको एक सौ बीस मिनट मिलेंगे, यानी कि एक सौ पचास क्वेश्चन आपको करने हैं एक सौ बीस मिनट में, ये दिमाग रखिएगा, ठीक है। इसमें सौ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट से होंगे, पचास जीएस से होंगे। अब इसमें देखिए, और मुख्य परीक्षा में क्या होगा, ये देखिए, ये होगी आपकी प्रारंभिक परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप, लेकिन मुख्य परीक्षा जो आपकी जब आप प्रारंभिक पास कर लेंगे, मिनिमम मार्क्स ले आएंगे, तब मुख्य परीक्षा होगी। उसमें मुख्य परीक्षा में प्रश्न पत्र की संख्या दो होगी। पहले प्रश्न पत्र में आपको हिंदी और निबंध आएगा, परंपरागत तरीके से लिखना होगा, दो घंटे का समय मिलेगा, सौ अंक होंगे। और इसमें क्या होगा, सामान्य हिंदी हेतु पचास अंक हैं और निबंध हेतु आपके पचास अंक हैं, यानी कि सौ अंकों की जो परीक्षा होगी इसमें सामान्य हिंदी के क्वेश्चन पचास होंगे और पचास आपके निबंध के लिए होंगे। अब इसमें देखो क्या लिखा है कि इसमें दो प्रश्न पत्र की रचना इस तरह से होगी। प्रश्नों की कुल आठ आठ संख्या होगी। प्रश्न पत्र खंड आ और खंड बा में दो भागों में विभाजित होगा। प्रश्न एक से पाँच तक आपको सारे अनिवार्य होंगे और प्रत्येक खंड में दो प्रश्न करना आपको अनिवार्य होंगे, ठीक है। प्रत्येक खंड, दो खंड है ना, खंड आ खंड वा, सभी प्रश्नों का अंक समान होगा। कुल प्रश्न पाँच प्रश्नों के उत्तर आपको देने होंगे। इस चीज़ को आठ प्रश्न होंगे आपके, आठ होगी, लेकिन प्रत्येक क्या प्रत्येक खंड में दो दो प्रश्न होंगे, तो आपको क्या करना होगा कि आंसर जो है दो प्रश्न देने होंगे। इसमें क्या होगा कि इसमें देखिए आपका जो तीन घंटे का समय होगा, खंड आ में चार प्रश्न होंगे, ठीक है, खंड बा में भी चार प्रश्न होंगे, आठ प्रश्न आ गए, लेकिन आपको पाँच का उत्तर देना है। दो सौ पूर्णांक का ये आपका जो है पेपर होगा, पूरा इसमें लिखा है। और ये द्वितीय प्रश्न पत्र की बात हो रही है यहाँ पर, इसको याद रखिएगा। और ये प्रश्न प्रश्न पत्र पत्र अलग है, इस ये सौ अंक का होगा, दो सौ दो घंटे मिलेंगे और इसमें पचास प्रश्न जो होंगे वो आपके हिंदी के लिए होंगे और पचास प्रश्न आपके निबंध के लिए होंगे। पचास अंक, प्रश्न नहीं, क्योंकि तो लिखित होगी ना, तो पचास अंक, अभी सिलेबस भी बताऊंगी आपको। तो पचास अंक होगी, नॉर्मल हिंदी आएगी, व्याकरण, और पचास अंकों में आपका निबंध आएगा। ये सौ अंक का ये हो गया। अब आपका जो दूसरा प्रश्न होगा, जो आपका सब्जेक्टिव होगा, उसमें जो प्रश्न आएंगे वो इधर वाले सब्जेक्ट में भी आएंगे, जो ऊपर इसमें सौ क्वेश्चन आएंगे प्रारंभिक वाले में, सेम वही इसके भी, इसका भी सिलेबस रहेगा, लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव होगा, इसका लिखित होगा। अब इसमें क्या होगा, इसमें आठ प्रश्न आएंगे, ठीक है, चार इसमें से, चार इसमें से, लेकिन आपको करने कितने होंगे? आ, ये लिखा है कि प्रश्न संख्या एक से पाँच तक अनिवार्य होंगे, प्रत्येक खंड में दो प्रश्न होंगे सभी के, तो कुल आपको पाँच प्रश्नों के उत्तर, आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप तीन प्रश्न छोड़ सकते हैं, और दो सौ नंबर का होगा ये, ठीक है, वो सौ नंबर का आपका पहला पेपर। ये देखिए पहला पेपर आपका कितने का है, ये वाला इसी का जो मेंस का कह रही हूँ, सौ अंक का और दो सौ का, ये तो कुल कुल कितने का हो गया ये मेंस वाला, मेंस वाला आपका तीन सौ का हो गया, है ना, मेंस वाला तीन सौ का हो गया, नहीं हो गया, और ये भी प्री वाला भी आपका तीन का, तीन सौ का हो गया, तो मेंस और प्री दोनों ही तीन सौ के हैं। अब सिलेबस देख लीजिए, सिलेबस प्रारंभिक परीक्षा के लिए जीएस का सिलेबस जो सब जगह होता है, यानी कि विज्ञान, इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, पॉलिटी और ये कृषि, भूगोल में विश्व और भारत दोनों भूगोल आएगा, ये आ गया करंट अफेयर, ये आ गया सामान्य बौद्धिक तार्किक क्षमता यानी कि रीजनिंग, उत्तर प्रदेश का सारा कृषि और रहन सहन और सब आएगा, गणित का आएगा आठवीं स्तर तक की पूरी गणित और एनवायरनमेंट, ये सारे क्वेश्चन आएंगे। ये पचास क्वेश्चन आएंगे प्रारंभिक में, आपको पता है, ठीक है, प्रारंभिक में। और उसके साथ जो सब्जेक्टिव का है वो जो सौ क्वेश्चन आएंगे वो लिखा है, देखो मुख्य परीक्षा के द्वितीय प्रश्न पत्र के पाठ्यक्रम के अनुसार होगा, लेकिन ये सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होंगे, तो ये प्रारंभिक में आपके टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। सिलेबस वही रहेगा जो कि मुख्य परीक्षा का रहेगा। अब मुख्य परीक्षा में क्या था, इसमें सौ नंबर का ऊपर आ रहा था, तो देखिए इसमें पचास का जो हिंदी सामान्य हिंदी आ रही थी उसमें ये सब आएगा। पचास नंबर की सामान्य हिंदी में अनेकार्थी, विलोम शब्द, पर्यायवाची, तत्सम, तद्भव, क्षेत्रीय, विशेष भाषा, वर्तनी, अर्थबोध, ये सब आएगा। अपठित गद्यांश भी आएगा, हिंदी भाषा में प्रयोग होने वाली अशुद्धियाँ भी आएंगी। तो पचास जो आपके नंबर का आएगा वो इनमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और निबंध में आपके लिए क्या है, एक खंड होगा, एक ही निबंध लिखना होगा जो कि पचास नंबर का होगा आपका, और पाँच सौ शब्दों में आपको इसको समाप्त करना होगा। इन पाँच छः पॉइंट में से कोई एक निबंध आपको आएगा, मतलब दो तीन निबंध, जो तीन जितना भी ऑप्शन होगा उसमें से एक निबंध आपको लिखना होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, निबंध एक लिखने को आएगा पचास नंबर का, पचास नंबर का हिंदी व्याकरण आएगी। ये आपका मेंस का हो गया। अब यहाँ पर हो गया मेंस का, फिर द्वितीय वाला सिलेबस वही है जो प्री का है, लेकिन यही लिखित परीक्षा होगी, बस ये है, ठीक है। दो सौ नंबर की होगी, नहीं होगी लिखित परीक्षा, तभी तो तीन सौ का होगा। टोटल आपको कितने क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, टोटल आपके लिए आठ क्वेश्चन मिलेंगे। कितने क्वेश्चन हैं इसमें, पूरा आठ क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से आपको कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। मतलब ज़्यादा बड़ा पेपर नहीं होगा, लेकिन सिलेबस देखिए काफ़ी है इसमें। स्थल और नियोजन और विकास से, फिर अनुप्रयुक्त भूविज्ञान, नियोजन सिद्धांत, नियोजन में सांख्यिकी, परिमाणात्मक, एनोवा वगैरह, नियोजन तकनीकी, ये सब इसमें सिलेबस दे रखा है। फिर उसके बाद ये सब जनसान जनसांख्यिकी, शहरीकरण, यातायात, परिवहन, आवास, सामुदायिक नियोजन, बस्ती भूगोल, मतलब सब कुछ है इसमें। देखिए पूरा जितना नगर से रिलेटेड जो भी आधारभूत संरचनाएं हैं, पर्यावरण विकास, परिनियोजना, ठीक है, ये सब इसमें दिया हुआ है।
तो पूरा इसमें सिलेबस है, पाँच पेज का है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसको जितना मुझे समझ में आया मैंने आपको बताने की कोशिश की, वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो इसलिए। और तैयार रहिए दोस्तों, U U P P C S definitely आगे जितने भी उन्होंने वो अपना पूरा प्रोग्राम दे रखा है कि कौन कौन सी VACANCY के NOTIFICATION आएंगे, डेफिनेटली सबके आएंगे, बिल्कुल परेशान नहीं हुई है। इसमें आर ओ ए आर ओ भी जुड़ा होगा, देखना आप, आर ओ ए आर ओ की VACANCY भी आएंगी, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो ये बिल्कुल बच्चे परेशान ना हो कि VACANCY नहीं आएंगी। तो ये देखिए जितनी भी उन्होंने VACANCY का टोटल चौबीस VACANCY कहा था, पूरी चौबीस VACANCY पे इन्होंने अपना NOTIFICATION जारी किया है। आप लोग अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो फॉर्म भरिए डेफिनेटली और अपने लिए एक जॉब जो है वो सिक्योर कीजिए। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इंटरव्यू नहीं है। ये बच्चों के लिए, बहुत से बच्चों के लिए पॉजिटिव फैक्टर होता है, बहुत से बच्चों का इंटरव्यू का फोबिया रहता है ना, इसलिए। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हूँ तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की NOTIFICATION आपको मैं देती रहूँगी। धन्यवाद दोस्तों।